हे वाईटीबीएस की हालचाल, welcome back to the channel. दोस्तों, दिल्ली के पास अगर सबसे सुंदर और यूनिक हिल स्टेशन की बात करें तो वो nainital ही है। लेकिन ऐसे में अगर आप बाई ट्रेन जाना चाहते हैं nainital तो कैसे पहुंच सकते हैं बहुत ही सही दामों पर और बहुत ही कन्विंस के साथ nainital की यात्रा ट्रेन से आप कैसे कर सकते हैं, कौन-कौन सी ट्रेन जाती है nainital आज लॉकडाउन के अंदर और किस तरह से कब चलती हैं, कब आती जाती हैं, क्या फेयर है, सारी जानकारी आज आपको YTBHARAT channel पर मैं बताने जा रहा हूं। nainital के बारे में कैसे आप दिल्ली से nainital और वापस दिल्ली पहुंचें बहुत ही कम दामों में।
दोस्तों, अगर आप न्यू दिल्ली से काठगोदाम होते हुए nainital पहुंचना चाहते हैं, वो भी ट्रेन के थ्रू, तो आपको सबसे पहले दिल्ली से काठगोदाम जाना होगा और काठगोदाम से आप या तो बस पकड़ लीजिए या आप शेयरिंग टैक्सी पकड़ लीजिए या आप पर्सनल टैक्सी पकड़ करके nainital पहुंच सकते हैं मॉल रोड तक।
आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और हां दोस्तों, अगर आपने YTBHARAT channel को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन आ रहा है रेड कलर का, जाके क्लिक करिए सब्सक्राइब बटन पर, बेल आइकन को दबाइए, ऑल को सेलेक्ट करिए ताकि आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिलती रहे। इसी तरह की इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव जानकारी अगर हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और मुझे मोटिवेट करें।
और आगे इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं ट्रेन्स के बारे में कि कौन सी ऐसी बेस्ट ट्रेन है जो आपको दिल्ली से काठगोदाम पहुंचा सकती है या ऐसी कौन सी सबसे सस्ती ट्रेन है जिसके थ्रू आप nainital पहुंच सकते हैं।
आइए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन में और आपको एक एक करके सारी डिटेल देना स्टार्ट कर देते हैं। आइए दोस्तों।
तो वीडियो पर बने रहिएगा लास्ट तक, बहुत ही सारी इंफॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मैं देने जा रहा हूं। दोस्तों, कोविड के इस सिचुएशन में अभी जो भी ट्रेन चल रही हैं वो स्पेशल हैं, खास करके हिल स्टेशंस के लिए। तो दिल्ली से काठगोदाम के लिए शताब्दी जो चल रही है वो काठगोदाम शताब्दी स्पेशल ट्रेन के नाम से ट्रेन संख्या 02040 हफ्ते के सातों दिन चल रही है। सुबह छह बजकर के बीस मिनट पर न्यू दिल्ली से चलती है और आपको पाँच घंटे बीस मिनट की यात्रा करके आपको ग्यारह बज के चालीस मिनट पर काठगोदाम पहुंचा देती है। दो इसके अंदर आपको च-, कार मिलेंगी, एक है चेयर कार, एक है एग्जीक्यूटिव कार। इसके अंदर का किराया है 680 रुपया और एग्जीक्यूटिव का किराया है 1145 रुपए। अब चलते हैं नेक्स्ट ट्रेन की तरफ जो बहुत ही सस्ती है और जिसके थ्रू मैं वापस आने का इंतजाम रखता हूं। ये ट्रेन चलती है रानीखेत स्पेशल 05013 हफ्ते के सातों दिन और अभी ये चलती है आपकी 20:20 पर, यानी कि आठ बज के बीस मिनट पर रात के टाइम दिल्ली कैंट से, और आपको पहुंचा देती है काठगोदाम सुबह चार बजकर के पचपन मिनट पर आप काठगोदाम पहुंच जाएंगे और उसके बाद काठगोदाम से आप nainital के आगे का सफर कर सकते हैं। इसकी जो मतलब अलग-अलग सिटिंग के लिए जो आपको चार्जेस पे करने पड़ेंगे, सेकंड सिटिंग जनरल बोगी के लिए आपको 125 रुपया, स्लीपर के लिए 205 रुपये, एसी 3 टायर 505, एसी 2 टायर 710 रुपये। तो इस तरह से आपका ये फेयर रहने वाला है। इस ट्रेन के अंदर रानीखेत स्पेशल को आप पकड़ करके काठगोदाम पहुंच जाइए। काठगोदाम से जैसे मैंने आपको बताया पास में ही आपको बस स्टैंड मिल जाएगा। 60 से 70 रुपया दे करके आप डायरेक्ट nainital के माल रोड के पास पहुंच सकते हैं। माल रोड से बस स्टैंड की दूरी लगभग एक किलोमीटर की है, जिसको आप रिक्शा भी पकड़ करके या जो भी ऑटो है वो पकड़ करके वहां तक आप पहुंच सकते हैं। शेयरिंग टैक्सी की बात करें तो 150 रुपीज़ आपका लेता है पर पर्सन, और आपको, आपको पर्सनल अगर टैक्सी करनी है तो वो लगभग साढ़े छः सौ, सात सौ, आठ सौ रुपये तक चार्ज कर लेते हैं अगर आप काठगोदाम से nainital के मॉल रोड पहुंचना चाहते हैं और वहां पर अपने ट्रिप को आपने प्लान कर रखा है तो। और मैं आपको अब इसके सफ़र का टाइम ड्यूरेशन बता देता हूं। काठगोदाम से nainital का जो ड्यूरेशन है वो लगभग डेढ़ से आपको दो घंटे लग सकते हैं। डिपेंड करता है ड्राइवर क्या है, जाम क्या है, ये सब कंडीशन रहती हैं। तो आप मैक्स टू मैक्स आप दो घंटे तो मान के चलिए कि आप दो घंटे में काठगोदाम से nainital पहुंच सकते हैं। रास्ते में जो रोड है वो बहुत ही कर्व्ड है, हाइट बहुत ज़्यादा है nainital की काठगोदाम से, इसलिए अगर आपके साथ छोटे बच्चे जा रहे हैं लगभग तीन साल से कम के, तो वहाँ पर ऑक्सीजन की रास्ते में उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन सब बातों को ध्यान में रख करके आप दिल्ली से काठगोदाम होते हुए nainital का सफ़र पूरा कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये आज की जानकारी बहुत ही इंफॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग लगी होगी। इसी तरह की बहुत ही अदर इंफॉर्मेशन देखने के लिए YTBHARAT channel पर हमेशा बने रहें। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और हमेशा YTBHARAT channel पर बने रहना। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।
सब्सक्राइब कीजिए YTBHARAT channel को और साथ में बेल आइकन पर क्लिक कीजिए पाने के लिए लेटेस्ट वीडियो, और वो भी बिल्कुल फ्री।